बिल्कुल
रणनीति के तहत मैदान में उतारा जा सकता है। अगली खबर का भी हम रुख कर लेते हैं, Madhya Pradesh से जुड़ी हुई है। 10 मार्च तक कांग्रेस की पहली सूची आएगी। तो देखिए बीजेपी की सूची का इंतजार सभी कर रहे हैं और जल्द ही कांग्रेस भी अपनी पहली लिस्ट जारी कर सकती है। सूची में 8 से 10 प्रत्याशियों के नामों की Madhya Pradesh से घोषणा होगी और इन सभी सीटों पर सिंगल नाम तय किए गए हैं। सबसे हाई प्रोफाइल सीट और कम, आ, साथ ही कांग्रेस के लिए सबसे महत्वपूर्ण सीट है शरद जी छिंदवाड़ा, जहां से नकुलनाथ, सीधी से कमलेश्वर पटेल का नाम आगे है। पहली सूची में छिंदवाड़ा, सीधी, जबलपुर, विदिशा इन सीटों को शामिल किया जाएगा और गुना, मुरैना, मंदसौर लोकसभा सीट पर भी नामों की घोषणा हो सकती है। खास बात एक और ये कि अभी 18 सीटों पर 2 से 3 नामों का पैनल तैयार किया गया है और इन सीटों पर नाम तय होना बाकी है।
जी, चलिए इस खबर पर और अपडेट के लिए हमारे साथी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आ, सीधे सीधे उनकी तरफ। कांग्रेस की सूची भी अब दरवाजे पर खड़ी है, खटखटा रही है, नॉक कर रही है और कह रही है कि मैं भी जल्दी ही अपनी घोषणा करने वाली हूं। क्या अपडेट है इसमें? क्या कुछ बड़े नेता जिस तरह बीजेपी प्लान कर रही है, कांग्रेस में भी क्या आपको लगता है कि कुछ बड़े नेता मैदान में उतर सकते हैं जो भले ही विधानसभा चुनाव जीत चुके हों या राज्यसभा में भी हों?
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं शरद जी, और खासकर जो विधायक है या जो राज्यसभा सदस्य, उनसे कहा भी गया केंद्रीय आला कमान की तरफ से कांग्रेस की कि वो चुनाव मैदान में आने के लिए तैयार रहे, लेकिन कुछ लोगों ने ऐतराज जताया, वो नहीं लड़ना चाहते चुनाव। लेकिन कांग्रेस का जो आला नेतृत्व है वो ये चाह रहा है कि ये सब चुनाव मैदान में दिखाई दे। दस सीटें ऐसी है पहले जिन पर करीब करीब दस तारीख या आठ तारीख को ही नाम घोषित हो जाएंगे। बहुत संभावना दस तारीख उसके लिए मुकर्रर भी हो गई है। एक बैठक कल होना, बैठक के उपरांत तमाम तरह की चीजें हो जाएंगी। अठारह सीटें ऐसी है जिनको लेकर चर्चा फिर होगी, लेकिन पहले दौर में दस से ग्यारह नाम की सूची आने जा रही है जिसको लेकर चर्चाएं हो चुकी है। जैसे नकुलनाथ की बात कर रहे थे या कमलेश्वर पटेल की बात कर रहे थे, ये सब सूचियों में दिखाई देने वाले चर्चे।
चलिए जी जी निश्चित तौर पर, और यही वो बड़ी बात है जो चुनाव को भी बड़ा बनाती है। बहुत शुक्रिया मनोज आपका, और बढ़ेंगे ऋतु अगली खबर की तरफ।